नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम एनालिसिस करेंगे भारत का जो ये इंडेक्स है, यानी कि जो शेयर मार्केट के सूचकांक है, इसमें जो भारत भारी गिरावट देखने को मिली है, उसके बावजूद जो ये संभलता हुआ दिखा दिखा है अक्टूबर 2024 में, तो इसके पीछे कारण क्या है और इसमें इतने नुकसान जो उठाया है ये और कितना ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता था भारत के निवेशकों को। तो आइए दोस्तों समझते हैं। दरअसल दोस्तों भारत का ये जो सूचकांक है, जो शेयर मार्केट है, इसमें हमने लोगों ने अक्टूबर के मंथ में देखा कि जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर है उन्होंने ज़बरदस्त तरीके से बिकवाली करी है, यानी कि ज़बरदस्त तरीके से चीज़ों को बेचा है, शेयर्स को बेचा है। तो जब हम किसी शेयर को ज़्यादा क्वांटिटी में बेचते हैं तो उसके प्राइस नीचे आने शुरू हो जाते हैं। मतलब ये समझ लीजिए कि मार्केट में सप्लाई बढ़ जाती है और जब किसी चीज़ की सप्लाई बढ़ जाएगी तो उसके प्राइस नीचे आने शुरू होंगे। तो अक्टूबर मंथ में एक लाख दस हज़ार करोड़ की सेल करी गई है। सोचिए इतनी ज़्यादा सेल करी गई है, इसलिए शेयर मार्केट जो है नीचे आना शुरू हुआ था, उसके प्राइसेस कम होने शुरू हुए थे, लेकिन ये उतने ज़्यादा नीचे नहीं आ पाए। अदरवाइज़ ये एक लाख दस हज़ार करोड़ की जो सप्लाई थी, ये सेल हुई थी, ये बहुत ज़्यादा है। अब इसको रोका कैसे? इसको रोका भारत के जो इन्वेस्टर हैं, म्यूचुअल फंड के थ्रू जो इन्वेस्ट करते हैं, जो एसआईपी करते हैं, उन लोगों ने इसको संभाला है। दरअसल दोस्तों अक्टूबर के मंथ में भारत के जो म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर हैं उन्होंने सत्तासी हज़ार करोड़ की इन्वेस्टिंग करी है। मतलब एक लाख दस हज़ार करोड़ की सेल हुई है और सत्तासी हज़ार करोड़ की परचेज हुई है। अब इन्होंने जब इतनी ज़बरदस्त तरीके से इन्वेस्ट किया है, परचेज किया है, तो उतना ज़्यादा नुकसान हुआ नहीं मार्केट को, जितना नीचे आ सकती थी उतना नहीं हुआ, क्योंकि ज़्यादा बहुत ज़्यादा जो सप्लाई हुई थी उसके अगेंस्ट में सत्तासी हज़ार करोड़ की डिमांड भी आई है। मतलब अगर दोनों का गैप देखें तो सिर्फ तेईस हज़ार करोड़ का था, हालांकि ये भी बहुत है, तो ये उस हिसाब से ज़्यादा नीचे नहीं गया। आपको बता दें कि ये रिकॉर्ड इन्वेस्टिंग हुई है म्यूचुअल फंड के थ्रू अक्टूबर में। इससे पहले जो किसी भी मंथ में सबसे ज़्यादा इन्वेस्टिंग हुई थी वो मई 2024 में हुई थी, वो हुई थी अड़तालीस हज़ार एक सौ उनतालीस करोड़ की। सोचिए मई में जब इतनी ज़बरदस्त तरीके से इन्वेस्टिंग हुई, उसके बाद से म्यूचुअल फंड के थ्रू पैसा जो इन्वेस्ट हुआ है वो अक्टूबर में हुआ है।
और आपको इंडेक्स की अगर बात करें तो एनएससी में जो निफ्टी फिफ्टी है, अगर इसमें गिरावट की बात करें तो एक महीने के अंदर 6.2 परसेंट की गिरावट दर्ज करी गई है। ये जो गिरावट है ये इतनी ज़्यादा है कि पिछले साढ़े चार सालों में ऐसी गिरावट कभी निफ्टी फिफ्टी में हुई ही नहीं थी। ये समझ लीजिए सिक्स पॉइंट टू परसेंट बहुत ज़्यादा होता है, ये गिरावट हो गई। अब दोस्तों ये समझते हैं कि आखिर पैसा म्यूचुअल फंड में जो लग रहा था म्यूचुअल फंड के थ्रू, वो कहाँ पर लग रहा था जिससे ये मार्केट जो गिर और भी सकती थी वो ऐसा वो नहीं गिरी। काफ़ी हद तक हमारा जो बाज़ार है वो सुधर गया। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि इक्विटी में ज़्यादा पैसा लगा है, इक्विटी फंड में जो पैसा लगा है फ्लो उसका जो है बहुत ज़्यादा रहा है। म्यूचुअल फंड की एस I Ps जो हुई हैं, सिर्फ अगर हम अक्टूबर मंथ में उसमें पैसा लगने का देखें, जो एस I P में लगी हैं इक्विटी के फॉर्म में, ये पच्चीस हज़ार करोड़ की इन्वेस्टिंग हुई है। मतलब ये पर्टिकुलर वो फ्लो देखें तो ये एक महीने में सबसे ज़्यादा है आज तक का। कभी भी किसी भी एक महीने में इतनी इन्वेस्टिंग नहीं हुई है एस I P के थ्रू जो इक्विटी फॉर्म में। वहीं इक्विटी की अगर बात छोड़कर अब हम दूसरे चीज़ों पर देखें तो हाइब्रिड फंड है, जो जैसे कि balance fund, multi cap fund, इनके थ्रू भी काफ़ी ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट किया गया है। उससे भी काफ़ी मार्केट को बूस्ट मिला है, काफ़ी मार्केट के पास पैसा आया है जो इन्वेस्ट किया गया, मार्केट को बचाया गया है। वहीं अगर हम बात करें, अभी एक रिपोर्ट आई है जिस रिपोर्ट में यह बना, बताया गया है कि भारत के जो 20 फंड हाउसेस हैं, बड़े फंड हाउसेस, इनके पास करीब 2 लाख करोड़ की लिक्विडिटी थी, मतलब कि कैश था इन्वेस्ट करने के लिए। तो इन लोगों ने काफ़ी उसको इन्वेस्ट भी किया। इसकी वजह से जब इनके हाथ में पैसा था वही इन्वेस्ट किया, जिसकी वजह से मार्केट में डिमांड और सप्लाई के बीच में बहुत ज़्यादा गैप बना नहीं। इसलिए ये जो गिरावट है जो शेयर बाज़ार की, ये उतनी ज़्यादा नहीं हुई है, नहीं तो ये काफ़ी ज़्यादा निराशा भरी हुई दिवाली लोगों की निकलती इस बार, जैसा कि मार्केट नीचे गिर रहा था, जैसे कि फॉरेन इन्वेस्टरों ने सेल करी यहाँ पर। ये समझ लीजिए कि भारत को, भारत के ही डोमेस्टिक जो लोग हैं इन्होंने बचा लिया, इन्होंने अच्छे तरीके से संभाल लिया दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब कुछ और आगे इस पे अपडेट आएगा, डेटा आएगा तो मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।